नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, राजस्थान की कला एवं संस्कृति की क्लास नंबर 28 को आज हम पढ़ने वाले हैं। देखिए, आज का हमारा जो टॉपिक है वह है राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व। हम एक बार सिलेबस पे नज़र डाल लेते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक आपके हो चुके हैं और कौन-कौन से टॉपिक आपके बाकी है। रीट मेंस एग्जाम 2023 जो आपके फरवरी में है साथियों, लेवल एक के लिए भी और लेवल दो के लिए भी ये जो क्लास है बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होगी। कम से कम दो क्वेश्चन इस टॉपिक से आपसे हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे, तो वीडियो को पूरा देख करके जाइएगा। और एक बार हम सिलेबस को चेक कर लेते हैं कि भाई आपके सिलेबस कितना हो चुका है और कितना और बाकी है। ठीक है, दोनों लेवल का सिलेबस हम चेक करेंगे साथियों। तो देखो, अगर हम बात करें इतिहास एवं संस्कृति की, ठीक है ना, कला एवं इतिहास एवं कला संस्कृति की, तो सभ्यताएं पढ़ ली, ऐतिहासिक घटनाएं पढ़ ली, स्थापत्य कला पढ़ लिया, मेले त्योहार, लोक कला वगैरह पढ़ ली, सांस्कृतिक परंपरा विरासत कंप्लीट है, धार्मिक आंदोलन, प्रमुख संत, लोक देवता कंप्लीट है, महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्थल कंप्लीट है। अब आपके जो आज टॉपिक चला है वो कौन सा है साथियों, राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व। राजस्थान जीके की बात कर रहे हैं हम। तो देखो, राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व की दो क्लासें बनाएगी, देख, एक तो ये आज की अट्ठाईसवीं क्लास है और एक उनतीसवीं क्लास। इसमें आपके ये टॉपिक भी पूरा क्लियर हो जाएगा। वस्त्र आभूषण, चित्रकलाएं, हस्तशिल्प, फिर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, जनजाति और किसान आंदोलन और राजस्थान का एकीकरण और राजस्थान में प्रजामंडल। ये टॉपिक आपके बच रहे हैं। तो यूं मान लीजिए कि भाई पंद्रह दिन के आसपास का और कोर्स आपके हो सकता है, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा साथियों। यूं मान लीजिए कि आपके जो ये अक्टूबर माह चल रहा है तो इसके बिल्कुल लास्ट में, मतलब तीस इकतीस अक्टूबर या फिर स्टार्टिंग नवंबर में आपके राजस्थान जीके का पार्ट पूरा हो जाएगा। भूगोल को हम पहले ही पूरा पूरा पढ़ चुके हैं। तो चलिए शुरू करेंगे। कौन सा टॉपिक है, राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व। देखो, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये, क्योंकि आपके टोटल यहाँ पर ये जो आपके भूगोल वाला टॉपिक है ये तो हम कंप्लीट पढ़ चुके हैं। इतिहास और संस्कृति में भी हम कहाँ तक आ चुके हैं ये, ठीक है ना, चार टॉपिक और बच रहे हैं साथियों आपके, तो पंद्रह दिन तो कम से कम मान के ही चलो आप। चलिए देखते हैं राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व वाले टॉपिक को। तो देखिएगा, हम कला एवं संस्कृति की क्लास नंबर 28 में राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व पार्ट वन, ठीक है ना, इसका पार्ट टू क्लास नंबर उनतीस में आएगा, जो कि इस टॉपिक का अंतिम पार्ट रहेगा साथियों। मतलब उनतीसवीं जो क्लास रहेगी राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व, आज हमने इसको स्टार्ट किया है और उनतीसवीं क्लास में इस टॉपिक को हम पूरा पढ़ लेंगे। तो देखिएगा, प्रमुख व्यक्तित्व में एक चीज आपको ध्यान रखना होगा कि भाई राजस्थान में जो प्रसिद्ध हैं, एक तरह से जो इतिहास में प्रसिद्ध हुए हैं, तो उन व्यक्तियों को हम पढ़ेंगे। बहुत सारे व्यक्ति तो अभी भी साथियों अभी भी जीवित है और बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जिनकी मृत्यु हो चुकी है। तो जो जो प्रमुख व्यक्तित्व है उन वो वाला टॉपिक है, तो हम एग्जाम की दृष्टि से जो आपके लिए महत्वपूर्ण है उन व्यक्तित्व, उनके अंतर्गत जो भी व्यक्ति हमें पढ़ने हैं उन सभी को हम पढ़ने वाले हैं। तो देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे alla jilla bai के बारे में। किसके? alla jilla bai भी जग, बहुत सी जगह आप देख सकते हो, या alla jilla bai के नाम से भी इनको जाना जाता है। नाम सभी ने जरूर सुन रखा होगा alla jilla bai का। देखो, alla jilla bai के बारे में हमने पहले भी पढ़ा था। राजस्थान की मरु कोकिला कहा जाता है साथियों, इनको क्या कहा जाता है? राजस्थान की मरु कोकिला किसको कहा जाता है? तो alla jilla bai को ही क्या कहा जाता है? राजस्थान की मरु कोकिला। यह राजस्थान की प्रसिद्ध मांड गायिका थी। जन्म इनका बीकानेर में 1902 में हुआ था साथियों। देखो, 1902 मतलब वर्तमान में लगभग इनकी मृत्यु हो चुकी है, क्योंकि साथियों 1902 से 2200 साल तो वही हो गए, तो 100 साल प्लस तो फिर बात खत्म। देखो, अगर हम बात करें इनके जन्म की, तो जन्म कब हुआ था? 1902 में। किनका? alla jilla bai का। साथियों, बीकानेर में इनका जन्म हुआ था। कब हुआ था? 1902 में। एक बहुत ही प्यारा और प्रसिद्ध गीत है जिसका नाम है केस, केसरिया बालम। क्या नाम है गीत का? केसरिया बालम। तो ये जो गीत है ये इनका ही गीत है साथियों। किनका गीत है? alla jilla bai का। मुख्य रूप से केसरिया बालम की जो प्रसिद्धि है वो किनकी वजह से है? alla jilla bai के नाम की वजह से केसरिया बालम जो गीत है ये प्रसिद्ध है। उन्नीस सौ बयासी में इन्हें पद्मश्री से अलंकृत किया गया था साथियों। मतलब 1902 में जन्म हुआ तो 80 साल की जब ये इनकी उम्र थी तो इनको पद्मश्री से अलंकृत किया गया था। उन्नीस सौ सत्तासी में लंदन में अपनी गायिका की इन्होंने गहरी छाप छोड़ी थी और इनको बाद में राजस्थान रत्न से भी नवाजा गया। जबकि इनके निधन की बात करें तो उन्नीस सौ बानवे में लगभग 90 वर्ष की उम्र में साथियों इनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये हमने किसके बारे में पढ़ा? राजस्थान की मरु कोकिला, जिसको हम क्या कहते हैं? alla jilla bai. तो ये है साथियों आपके alla jilla bai के बारे में जो जो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है उन सभी चीजों को मैंने इसमें ऐड कर दिया है कि भाई पहली चीज तो क्या कहा जाता है, डायरेक्टली प्रश्न पूछेगा, राजस्थान की मरु कोकिला किसको कहते हैं? तो आंसर रहेगा alla jilla bai को। राजस्थान की प्रसिद्ध alla jilla bai कौन थी? राजस्थान की प्रसिद्ध मांड गायिका, जिन्होंने कौन सा गीत गाया था? केसरिया बालम वाला। जन्म कहाँ हुआ? बीकानेर में। कब हुआ? 1902 में। पद्मश्री से कब अलंकृत किया गया? उन्नीस सौ बयासी में। लंदन में कब इन्होंने अपने गायिका की गहरी छाप छोड़ी थी? तो उन्नीस सौ सत्तासी में। राजस्थान रत्न से कब नवा, इनको राजस्थान रत्न से भी नवाजा गया और इनका निधन कब हो गया? उन्नीस सौ बानवे में। ठीक है ना। चलिए दूसरे नंबर पे हम देखेंगे गौहर जान को। साथियों गौहर जान को जब हमने राजस्थान के लोक नाट्य पढ़े थे तो एक लोक नाट्य पढ़ा था, कौन सा? तमाशा लोक नाट्य। ये जो तमाशा लोक नाट्य है इसके अंतर्गत हमने गौहर जान के बारे में भी पढ़ा था भाई।
जयपुर रियासत की मशहूर नर्तकी थी साथियों ये, ठीक है ना। जयपुर रियासत की मशहूर नर्तकी कौन? गौहर जान। और ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तमाशा लोकनाट्य के लिए गौहर जान प्रसिद्ध है। कौन से लोकनाट्य के लिए? ए, कौन से लोकनाट्य के लिए ये प्रसिद्ध है? तमाशा लोकनाट्य। देखो आपसे ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि गौहर जान का संबंध कौन से लोकनाट्य है, लोकनाट्य से है? तो आपका उत्तर क्या रहेगा साथियों? गौहर जान का संबंध तमाशा लोकनाट्य से है। किससे है? तमाशा लोकनाट्य से। नेक्स्ट तीसरे नंबर पे हम बात करेंगे साथियों, तो देखो तीसरे नंबर पे आता है किसका नाम? gavri devi का नाम। किसका नाम आता है? gavri devi का नाम। ये भी बीकानेर की प्रसिद्ध मांड गायिका है और राजस्थान रत्न से इनको सम्मानित किया गया है। तो gavri devi का संबंध साथियों किस जिले से है? बीकानेर जिले से है। किस जिले से है? बीकानेर जिले से। और ये भी प्रसिद्ध मांड गायिका है। कौन है? gavri devi. फोर्थ नंबर पे अगर हम बात करें तो फोर्थ नंबर पे हम बात करेंगे रमाबाई के बारे में। किसके बारे में? रमाबाई के बारे में। कुंभा की ये पुत्र थी। देखो महाराणा कुंभा नाम सभी ने सुन रखा है। कुंभा के बारे में आप जानते भी हो कि राजस्थान में सर्वाधिक दुर्गों का, लगभग बत्तीस दुर्गों का निर्माण किसने करवाया था? राणा कुंभा ने। तो देखो ये जो राणा कुंभा है इनकी पुत्री थी रमाबाई। वागीश्वरी के नाम से प्रसिद्ध थी साथियों ये। किसके नाम से? वागीश्वरी के नाम से प्रसिद्ध थी। कौन? रमाबाई। तो अगर प्रश्न पूछ ले कि वागीश्वरी के नाम से कौन प्रसिद्ध थी तो आपका आंसर रहेगा रमाबाई ही वागीश्वरी के नाम से प्रसिद्ध थी। और ये किसकी पुत्री थी? महाराणा कुंभा की ये पुत्री थी। देखो जो जो इंपॉर्टेंट चीजें आपके एग्जाम में आ सकती है, मैं सिर्फ उन्हीं चीजों को लेकर आ रहा हूं आपके लिए। नेक्स्ट हम मांगीबाई की बात करेंगे तो देखो पांचवें नंबर पे आता है मांगीबाई का नाम। तेरह ताली नृत्य की ये प्रसिद्ध नृत्यांगना है साथियों। कौन है? मांगीबाई। तो अगर प्रश्न पूछ ले कि मांगीबाई का संबंध किससे है तो भाई इनका संबंध जो तेरह ताली नृत्य है साथियों, इससे किसका संबंध है? मांगीबाई का। तेरह ताली नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना कौन है? मांगीबाई है। छठे नंबर पे देखेंगे shree lal joshi के बारे में। तो देखो हमने टॉपिक पढ़ा था राजस्थान में फड़ चित्रण के बारे में। तो देखो फड़ की बात की जाए तो जैसे देवनारायण जी की फड़ है, पाबू जी की फड़ है, रामदेव जी की फड़ है, भैंसासुर की फड़ है, तो मतलब कुछ फड़ों के बारे में हमने पढ़ लिया है साथियों। और जब फड़ वाला टॉपिक आपके चल रहा था तो मैंने आपको एक नाम बताया था shree lal joshi. क्या नाम बताया था? shree lal joshi. सीधी सी बात है, shree lal joshi का जैसे ही नाम आया आपको क्या करना है, फड़ चित्रण का संबंध इससे है, मतलब इनका संबंध किससे? फड़ चित्रण से। तो बिल्कुल फड़ चित्रण आपको सही करना है साथियों। फड़ चित्रण के ये कलाकार थे, भीलवाड़ा जिले के ये रह, रहने वाले थे। प्रसिद्ध जो करती है इनकी वो कौन सी है? देवनारायण जी की फड़। कौन सी फड़ है?
देवनारायण जी की फड़ किसकी है साथियों? तो shree lal joshi की है। कहाँ के रहने वाले? भीलवाड़ा जिले के रहने वाले हैं, ठीक है ना। तो shree lal joshi का नाम विशेष तौर पे जो देवनारायण जी की फड़ है, राजस्थान की सबसे लंबी फड़ कौन सी? राजस्थान की सबसे लंबी फड़ कौन सी है? देवनारायण जी की फड़ है। तो इनकी प्रसिद्ध करती है ये, किनकी है? shree lal joshi की ही ये प्रसिद्ध करती है, ठीक है ना। नेक्स्ट सातवें नंबर पे देखेंगे, लेकिन ये जितनी भी चीजें आप यहाँ पर पढ़ रहे हो इन सभी की पीडीएफ, इन सभी की पीडीएफ आपको साथियों स्टडी विद PN LODHA जो ऐप है वहां पे मिल जाएगी। तो देखो ऐप पर इन सभी की पीडीएफ मिल जाएगी, जो भी चीज़ें आपको यहाँ पर पढ़ाई जा रही है उनके रोजाना टेस्ट लिए जा रहे हैं ऐप पर। 149 का कोर्स है, अगर आपको ज्ञात नहीं है तो ऐप का जो लिंक है वो मैंने कमेंट बॉक्स में भी डाल दिया है, और ऐप से संबंधित आप प्ले स्टोर पर जाकर भी साथियों ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। 149 का जो कोर्स है इसको ज्वाइन कर सकते हो, लेवल 1 के लिए भी है और लेवल 2 के लिए भी है। दोनों लेवल के लिए टेस्ट सीरीज मात्र एक सौ उनचास रुपये में उपलब्ध है। चलिए सातवें नंबर पर श्रीमती parvti joshi के बारे में बात करेंगे। तो श्रीमती parvti joshi जो है ये देश की प्रथम फड़ चितेरी महिला है साथियों। मैंने आपको वहां पर भी पढ़ाया था, ठीक है ना, कि parvti joshi कौन है ये। तो साथियों parvti joshi देश की प्रथम, राजस्थान की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे भारत देश की बात कर रहा हूं मैं। तो पूरे भारत देश की प्रथम फड़ चितेरी महिला में किसका नाम आता है? तो आपका आंसर रहेगा parvti joshi. देखो जोशी खानदान का संबंध फड़ चित्रण से, सीधी बात यह है। shree lal joshi भी हमने देखा, फिर parvti joshi देख रहे हैं। तो ये जो parvti joshi है ये देश की प्रथम फड़ चितेरी महिला है। एग्जाम की दृष्टि से बेहद ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन जाता है, आपसे डायरेक्टली यूं पूछा जा सकता है कि देश की प्रथम फड़ चितेरी महिला कौन है, तो आपका आंसर क्या रहेगा साथियों? श्रीमती parvti joshi ही देश की प्रथम फड़ चितेरी महिला है। नेक्स्ट हम बात करेंगे आठवें नंबर पे श्री राम किशोर छीपा के बारे में। तो साथियों कहाँ के है? बगरू जयपुर के है। ये कहाँ के है? बगरू जयपुर के। और श्री राम किशोर जो छीपा है इनका विशेष नाम किस में आता है? तो आपको याद रखना है। तो देखो जो दाबू ठप्पा छपाई कला के लिए साथियों श्री राम किशोर छीपा का नाम आता है। किसके लिए आता है? दाबू प्रिंट। दाबू प्रिंट का नाम सुना होगा ना आपने। तो दाबू ठप्पा छपाई कला के लिए प्रसिद्ध है कौन? श्री राम किशोर छीपा। और कहाँ के रहने वाले? बगरू जयपुर के साथियों। कहाँ के रहने वाले हैं? बगरू जयपुर के रहने वाले हैं श्री राम किशोर छीपा। नेक्स्ट नौवें नंबर पे बात करेंगे अर्जुन प्रजापति के बारे में। तो भाई अर्जुन प्रजापति का संबंध भी जयपुर जिले से ही है। किस जिले से है? जयपुर जिले से। और अर्जुन प्रजापति की जो विशेष करती है वो है बनी ठनी। कौन सी है साथियों? बनी ठनी के लिए इनकी बहुत ही ज्यादा, मतलब इनको बहुत ही ज्यादा नाम किससे मिला है? बनी ठनी। इनकी जो करती है उससे ही अर्जुन प्रजापति को विशेष पहचान मिली है। तो अर्जुन प्रजापति का संबंध बनी ठनी से है और कहाँ के रहने वाले? जयपुर के रहने वाले हैं साथियों। दसवें नंबर पे बात करेंगे हिसामुद्दीन उस्ता। तो देखो हिसामुद्दीन उस्ता की अगर हम बात करें तो रहने वाले हैं ये लूणकरणसर बीकानेर के। कहाँ के? लूणकरणसर कहाँ पर पड़ता है? आपके बीकानेर जिले में पड़ता है। तो लूणकरणसर बीकानेर के ये रहने वाले हैं कौन? हिसामुद्दीन उस्ता। और साथियों इनका संबंध किससे है? ऊंट की खाल पर स्वर्ण शिल्पांकन के लिए ये प्रसिद्ध है। ऊंट की खाल पर भाई उस्त कला क्या होती है? उस्त कला क्या होती है? ऊंट की खाल पर सोने का चित्रांकन, यही क्या कहलाता है? यहाँ पर उस्त कला कहलाता है साथियों। तो यहाँ जो हिसामुद्दीन उस्ता है लूणकरणसर बीकानेर के, ये ऊंट की खाल पर स्वर्ण शिल्पांकन के लिए ही प्रसिद्ध है। चलिए ग्यारहवें नंबर पे देख लेते हैं। तो आपके ग्यारहवें नंबर पे आते हैं शांतिलाल जोशी। देखो शांतिलाल जोशी, shree lal joshi, parvti joshi, तीनों ही भीलवाड़ा के रहने वाले हैं और तीनों का ही संबंध किससे है? फड़ चित्रण से है साथियों। तो शांतिलाल जोशी शाहपुरा भीलवाड़ा के ये रहने वाले और इनका संबंध भी किससे है? फड़ चित्रण से है। मतलब इनको प्रसिद्धि किस लिए मिली है? फड़ चित्रण के कारण ही इनको प्रसिद्धि मिली है। क्या नाम है? शांतिलाल जोशी। कहाँ के रहने वाले हैं? तो भाई ये आपके फड़ शाहपुरा भीलवाड़ा के रहने वाले हैं। और क्यों प्रसिद्धि मिली है? फड़ चित्रण के लिए इनको प्रसिद्धि मिली है। बारहवें नंबर पे बात करेंगे साथियों वीर दुर्गादास राठौड़ के बारे में। तो देखो जो वीर दुर्गादास राठौड़ है इनका जन्म हुआ था तेरह अगस्त 1638 ईस्वी को। कब हुआ था? तेरह अगस्त 1638 ईस्वी को वीर दुर्गादास राठौड़ का जन्म हुआ था। और इनके संबंध में एक बहुत ही प्रसिद्ध कथन है साथियों कि मायड़ ऐसो पूत जन जैसो दुर्गादास, कि मतलब इसका हिंदी अर्थ क्या होता है कि कोई भी जो माँ है वो ऐसे पूत का मतलब पुत्र, ऐसे पुत्र को जन जन्म मतलब जन्म देना, तो ऐसे पुत्र को जन्म दो जैसे वीर दुर्गादास राठौड़ थे, बिल्कुल ऐसा ही सभी के पुत्र होना चाहिए। ये तो ये जो कथन है मायड़ ऐसो पूत जन जैसो दुर्गादास, इसका संबंध किससे है? वीर दुर्गादास राठौड़ से है साथियों। जन्म कब हुआ था? तेरह अगस्त 1638 ईस्वी को। मृत्यु की अगर हम बात करें वीर दुर्गादास राठौड़ की, तो इनकी जो मृत्यु है साथियों उज्जैन में हुई थी। उज्जैन वर्तमान में कहाँ पर पड़ता है? मध्य प्रदेश में पड़ता है भाई। कहाँ पर पड़ता है? मध्य प्रदेश में। तो उज्जैन में 1718 ईस्वी को वीर दुर्गादास राठौड़ की मृत्यु हुई थी और इनकी जो छतरी है वो उज्जैन में ही स्थित है। उज्जैन मतलब एमपी में ही स्थित है साथियों। तो प्रश्न भाई आपके है तो राजस्थान जी के, लेकिन वीर दुर्गादास राठौड़ का संबंध राजस्थान से है और इनकी छतरी जहां पर है साथियों राजस्थान से बाहर है, तो वो भी आपसे पूछी जा सकती है कि वीर दुर्गादास राठौड़ की छतरी कहाँ पर स्थित है। तो आपका आंसर रहेगा उज्जैन में ही वीर दुर्गादास राठौड़ की छतरी स्थित है, जहां पर इनकी मृत्यु हुई थी। कब हुई थी? 1718 ईस्वी को। जन्म कब हुआ था? तेरह अगस्त 1638 ईस्वी को साथियों। तेरहवें नंबर पे हम बात करेंगे अमर सिंह राठौड़ के बारे में। तो देखो सोलह ईस्वी में बीकानेर के राजा कर्ण सिंह से इन्होंने मतरे की राड़, मतलब युद्ध का नाम है ये, मतरे की राड़ क्या है, युद्ध का नाम है साथियों। तो अमर सिंह राठौड़ और बीकानेर के राजा कर्ण सिंह से, कर्ण सिंह के मध्य कौन सा युद्ध हुआ था? मतिरे की राड़ हुई थी। कब हुई थी? सोलह ईस्वी में। ये फैक्ट आपको विशेष तौर पे याद रखना है, क्योंकि प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है साथियों कि भाई मतिरे की राड़ कब हुई थी, तो आपका आंसर क्या रहेगा? सोलह ईस्वी में। किस किस के मध्य हुई थी भाई मतिरे की राड़? तो ये हुई थी अमर सिंह राठौड़ और बीकानेर के राजा कर्ण सिंह के बीच में ये लड़ाई हुई थी, जिसको किस नाम से जाना जाता है? मतिरे की राड़ के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट चौदहवें नंबर पे बात करेंगे हम panna dhay के बारे में। तो देखो panna dhay का नाम सभी ने सुन रखा होगा, जब हम छोटे सा छोटे थे तो हमने एक पार्ट भी पढ़ा था साथियों, panna dhay से संबंधित एक कविता थी, मतलब जिसमें यह बताया गया था कि किस प्रकार से जो उदय सिंह महाराणा प्रताप के जो पिता थे साथियों उदय सिंह द्वितीय, तो उनकी जान बचाने के लिए panna dhay ने अपने पुत्र चंदन का बलिदान दे दिया था साथियों। क्योंकि दासी पुत्र जो बनवीर था इसने क्या किया कि भाई ये मारने किसको आया था? उदय सिंह द्वितीय को। अब panna dhay, धाई माती इनकी की, ठीक है ना, उदय सिंह द्वितीय की, तो इनको मारना आया, इन्होंने पूछा होगा कि भाई इनमें से उदय सिंह कौन है, तो इन्होंने अपना जो पुत्र था चंदन उसको क्या बता दिया साथियों कि भाई यही कौन है, उदय सिंह जी है। तो जो आपके ये बनवीर है दासी पुत्र, इसने किसको मार दिया? चंदन को मार दिया, और किसको बचाया? उदय सिंह द्वितीय को। तो एक तरह से ये इनकी स्वामी भक्ति थी साथियों, मतलब अपने जो राजा का जो पुत्र था तो उसको उसको बचा लिया और अपने पुत्र का बलिदान दे दिया। तो इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है ये panna dhay वाला, विशेष तौर पे इसको आपको याद रखना है। पंद्रहवें नंबर पे बात करेंगे साथियों हम वीर hadi rani के बारे में। देखो संग्राम सिंह की पुत्री सलह कंवर वीर hadi rani के नाम से विख्यात है। मतलब इनका जो मूल नाम है वीर hadi rani का वो क्या है? सलह कंवर। साथियों इनका मूल नाम है। प्रश्न आपसे पूछ ले कि वीर hadi rani का मूल नाम या वास्तविक नाम क्या था, तो आपको क्या याद रखना है, क्या आंसर रहेगा आपका? सलह कंवर hadi rani का वास्तविक नाम था। देखो किनकी पुत्री थी ये? संग्राम सिंह की ये पुत्री थी और इनकी शादी हुई थी रतन सिंह से, ठीक है ना। तो रतन सिंह नई नई शादी हुई, रतन सिंह शादी होने के कुछ समय बाद ही, तो उसी समय साथियों रतन सिंह को युद्ध में जाना पड़ा था और उन्होंने नवी नवेली जो दुल्हन थी उनसे कुछ कि भाई युद्ध में मैं जा रहा हूँ तो सैनिकों से या उनके जो सेवक थे उनसे बोला होगा कि जो रानी है, ठीक है ना साथियों, उससे कोई निशानी लेकर आओ तभी मैं युद्ध में लड़ने जाऊंगा। तो इस वजह से जो वीर hadi rani है, इन्होंने अपना सिर तलवार से काट करके निशानी के रूप में रतन सिंह को दिया था साथियों। तब रतन सिंह ने देखा कि भाई देखो ऐसा कि भाई ए, उनको ऐसा लगा होगा कि भाई मुझे युद्ध में इनकी याद आएगी, इस वजह से इन्होंने अपने प्राणों का बलिदान दे दिया और निशान, मैंने तो निशानी मंगवाई थी, इन्होंने पूरा सिर काट कर मुझे निशानी के रूप में दे दिया। तो फिर ये गए युद्ध लड़ने और जिसमें मुगलों को इन्होंने हराया भी था साथियों। तो ऐसे ऐसे इतिहास में ऐसी ऐसी घटनाएं हुई है। देखो इनके संबंध में एक प्रसिद्ध कथन भी है, चुंडावत मांगी सेनानी सिर काट दे दियो शतरानी, कि जो चुंडावत थे, रतन सिंह जो चुंडावत थे, इन्होंने कोई सेनानी, मतलब सेनानी का मतलब होती है निशानी, ठीक है ना राजस्थानी भाषा में। तो साथियों इन्होंने कुछ निशानी मांगी और इन्होंने अपना सिर काट के दे दिया। इसका संबंध किससे है? वीर hadi rani से प्रसिद्ध संबंधित है ये प्रसिद्ध कथन। और वीर hadi rani का जो मूल नाम है वो क्या था? सलह कंवर इनका मूल नाम था साथियों। नेक्स्ट सोलहवें नंबर पे बात करेंगे रानी karmavati के बारे में। तो देखो जो रानी karmavati थी, रानी karmavati के नेतृत्व में 1534-35 ईस्वी में चित्तौड़गढ़ का दूसरा साका हुआ था साथियों। मोस्ट इंपोर्टेंट karmavati से संबंधित ये फैक्ट बनता है कि किसके नेतृत्व में चित्तौड़गढ़ का दूसरा शाखा साका हुआ था, तो आपका आंसर रहेगा रानी karmavati के नेतृत्व में। कब हुआ था? 1534-35 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट सत्रह नंबर पे बात करेंगे मालदेव सोनगरा के बारे में। तो देखो जो मालदेव सोनगरा था ये जालोर के शासक सामंत सिंह के पुत्र थे साथियों। मालदेव सोनगरा किसके पुत्र थे? जालोर का शासक जो था सामंत सिंह, इनके ये पुत्र थे। 1325 के लगभग चित्तौड़गढ़ पर इन्होंने कब्जा कर लिया था और और लिखा था यार आउट कैसे हो गया, और लगभग 9 वर्ष तक यहाँ पर इन्होंने शासन किया था। तो देखो जालोर के रहने वाले थे, चित्तौड़ को हरा दिया था साथियों। और चित्तौड़ पर कितने साल शासन किया? लगभग 9 साल मालदेव सोनगरा ने शासन किया था। इनकी बड़ी बड़ी मूछें होने के कारण इनको मालदेव मुछाला के नाम से भी जाना जाता है। किसको? मालदेव सोनगरा को मालदेव मुछाला के नाम से भी जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? क्योंकि इनकी बड़ी बड़ी मूछें थी, इसी वजह से इनको मालदेव मुछाला के नाम से जाना जाता है साथियों। अठारहवें नंबर पे किसकी बात करें तो देखो अठारहवें नंबर पे बात आएगी श्री kripal sing shekhawat जी के बारे में, ठीक है ना। किसके बारे में बात करेंगे? श्री कृपाल सिंह जी शेखावत के बारे में बात करेंगे। ब्लू पोट्री के जादूगर इनको कहा जाता है साथियों। ब्लू पोट्री में इन्होंने विशेष दक्षता हासिल कर रखी है, किसमें? ब्लू पोट्री में। तो प्रश्न डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है कि ब्लू पोट्री के जादूगर किसको कहा जाता है, तो आपका आंसर भाई इनमें से यही प्रश्न बनता है, ब्लू पोट्री का जादूगर किसको कहते हैं, तो आपका आंसर क्या रहेगा? kripal sing shekhawat को ही ब्लू पोट्री का जादूगर कहा जाता है। साथियों आपको सिर्फ इसके अलावा kripal sing shekhawat के बारे में कोई प्रश्न नहीं बनेगा। एक ही प्रश्न जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो क्या है? ब्लू पोट्री का जादूगर किसको कहते हैं, तो आंसर क्या रहेगा? श्री kripal sing shekhawat को। उन्नीसवें नंबर पे हम meerabai के बारे में बात करेंगे तो देखो राजस्थान के जो प्रमुख लोक संत थे उसमें हमने meerabai को भी पढ़ लिया था साथियों। meerabai के बारे में इसलिए मैं ज़्यादा डिटेल से नहीं बता रहा हूँ, आपको सिर्फ ये याद रखना है। meerabai के बारे में मैंने वहां पर भी बताया था कि meerabai को राजस्थान की राधा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? राजस्थान की राधा कहा जाता है। साथियों इनकी शादी देखो मेवाड़ में हुई थी और भोजराज की ये पत्नी थी, मतलब इनके पति का नाम भोजराज था और जो भोजराज है ये किसका पुत्र था? राणा सांगा का। लेकिन भोजराज की जल्द ही मृत्यु हो जाती है साथियों। तो उसके बाद में जो meerabai है उन्होंने किससे प्रेम किया था? श्री कृष्ण से प्रेम किया था। तो राणा सांगा की ये बहू थी। और meerabai के संबंध में विशेष तौर पे जो आपको याद रखने वाली बात है वो है राजस्थान की राधा किसको कहते हैं, तो meerabai को ही राजस्थान की राधा कहा जाता है। तो यह आपके उन्नीसवें नंबर के बाद में बीसवें नंबर पे जो नाम आता है वो है कालीबाई। देखो कालीबाई का पाठ हमने बचपन में पढ़ रखा है भाई। कालीबाई भील जाति की एक छात्रा थी। तो उनके जो गुरुजी थे, ठीक है ना, उनके जो गुरुजी थे उनको जो उस टाइम पे उन्नीस सौ सैंतालीस की बात है, ठीक है ना, तो उस समय पुलिस उनको पकड़ के ले जा रही थी। तो उनके अध्यापक, उनका नाम था सेंगाबाई, सेंगाबाई को बचाने का प्रयास करते हुए कालीबाई शहीद हो गई थी साथियों उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में। डूंगरपुर के रास्तापाल गांव की भील जाति की ये छात्रा थी। देखो कालीबाई में जो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है वो किस तरीके से पूछेगा, तो समझना बात को। पहला प्रश्न पूछा कि कालीबाई का संबंध किस जिले से है, तो आपका आंसर क्या रहेगा? डूंगरपुर जिले से। डूंगरपुर जिले में कहाँ से है, तो आपका आंसर रहेगा रास्तापाल गांव से इसका संबंध है। तीसरा जो प्रश्न बना कालीबाई से कि भाई ये किस जाति की थी, तो कालीबाई थी भील जनजाति की साथियों। और इन्हों ये शहीद कब हुई थी, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई थी। क्यों हुई थी? अध्यापक, इनके जो अध्यापक थे, गुरुजी थे, उनको बचाने के प्रयास में ये शहीद हुई थी साथियों, अंग्रेजों से बचाने के प्रयास में, ठीक है ना। और अध्यापक का नाम क्या था? सेंगाबाई। चलिए आगे बढ़ेंगे इक्कीसवें नंबर पर। तो देखो इक्कीसवें नंबर पे नाम आता है कंवर सेन जी का। आपने इंदिरा गांधी नहर योजना जो है उसको जरूर पढ़ा होगा साथियों। तो जो इंदिरा गांधी नहर है इसके योजनाकार जो है वो कौन है? कंवर सेन। कंवर सेन है साथियों, याद रखना विशेष तौर पे इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार कौन थे? प्रश्न आपसे डायरेक्टली पूछ लिया तो आप किसको सही करोगे? कंवर सेन जी ही इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार थे। यहाँ पर आपके साथियों इक्कीसवें जो नंबर पे हमने देखा कंवर सेन के बारे में, तो इसमें आपको सिर्फ यही बात याद रखनी है कि इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार आपसे पूछ ले तो आपका आंसर क्या रहेगा? कंवर सेन। चलिए बाईसवें नंबर पे देखते हैं कि भाई किसका नाम आता है, तो आप क्या आता है? मोहनलाल सुखाड़िया का नाम। किसका आता है? मोहनलाल सुखाड़िया का नाम। उन्नीस सौ चौवन में ये मुख्यमंत्री बने थे और चौवन से फिर उनसठ, उनसठ से फिर चौसठ, चौसठ से फिर सत्तर, मतलब बहुत ही लंबे समय तक ये मुख्यमंत्री बने रहे साथियों राजस्थान के। उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ इकहत्तर तक मोहनलाल सुखाड़िया ही राजस्थान के मुख्यमंत्री बने थे साथियों, जिसको आधुनिक राजस्थान का निर्माता कहा जाता है। मोहनलाल सुखाड़िया को क्या कहा जाता है? आधुनिक राजस्थान का निर्माता किसको कहा जाता है भाई? मोहनलाल सुखाड़िया को। तो ये डायरेक्टली आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि आधुनिक राजस्थान का निर्माता कौन है, तो आंसर क्या रहेगा? मोहनलाल सुखाड़िया। नेक्स्ट तेईसवें नंबर पे बात करेंगे प्रतिभा देवी सिंह पाटिल के बारे में। तो साथियों prtibha patil को तो कौन नहीं जानता, सभी ने prtibha patil को अगर आमने सामने नहीं देखा है तो टीवी पे तो जरूर देखा होगा या अखबारों में जरूर देखा होगा साथियों। ये वैसे तो मूल रूप से महाराष्ट्र की थी, लेकिन इनकी शादी हुई थी राजस्थान में। राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल व देश की पहली महिला राष्ट्रपति है साथियों। ये मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट है। ये प्रश्न पूछ लिया, राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल का नाम बताओ, तो आंसर क्या रहेगा? prtibha patil. प्रश्न पूछ लिया, भारत देश की पहली महिला राष्ट्रपति का नाम बताओ, तो आंसर क्या रहेगा? prtibha patil. पहली देश की पहली महिला। अब यूं मत कहना कि आदिवासियों वाली पहली महिला, तो फिर वो बात अलग हो जाती है साथियों, वहां पर आपका आंसर चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। वर्तमान में भारत के कौन राष्ट्र, भारत के राष्ट्रपति का नाम क्या है सभी को पता है कि नहीं है? तो साथियों द्रौपदी मुर्मू इनका नाम है और ये भारत की प्रथम आदिवासी महिला राष्ट्रपति है साथियों, ठीक है ना। नेक्स्ट चौबीसवें नंबर पे हम बात करेंगे टीकाराम पालीवाल के बारे में। तो देखो जो टीकाराम पालीवाल है, इनसे जो प्रश्न पूछा जाता है डायरेक्टली वो ये पूछा जाता है कि राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन थे, तो आपका आंसर क्या रहेगा? राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री थे टीकाराम पालीवाल। कौन थे साथियों? टीकाराम पालीवाल। ये मुख्यमंत्री कब बने थे? तो ये 3 मार्च उन्नीस सौ बावन को राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री बने थे। क्या नाम है इनका? टीकाराम पालीवाल इनका नाम है। चलिए 25वें नंबर पे देखेंगे तो 25वें नंबर पे आता है gulabo. gulabo का नाम तो सभी ने सुन रखा होगा। अजमेर के कोटड़ा गांव की ये रहने वाली थी साथियों। कालबेलिया नृत्य को विश्व रंगमंच पर प्रतिष्ठा दिलवाई। रहने वाली थी क्या रहने वाली है, यूं मान लीजिए। देखो बिल्कुल, क्योंकि वर्तमान में भी जीवित है, तो कालबेलिया नृत्य को विश्व रंगमंच पर प्रतिष्ठा दिलवाने का कार्य किसके द्वारा कर, किया गया था? तो आपका आंसर क्या रहेगा? gulabo के द्वारा। और कहाँ की रहने वाली है? अजमेर के कोटड़ा गांव की रहने वाली है। कौन? gulabo. तो ये 25 तक कंप्लीट देखे। अब 26वें नंबर पे हम देखेंगे डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी को। देखो हमने कोठारी आयोग को बहुत ही अच्छी तरह से पढ़ रखा है साथियों। कोठारी आयोग का गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ चौसठ छाछठ में। तो ये जो श्री दौलत सिंह कोठारी थे, ये कोठारी आयोग के अध्यक्ष थे। प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा आयोग था साथियों, पूरे भारत का प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा आयोग का नाम अगर आपसे पूछ ले तो आपका आंसर रहेगा कोठारी आयोग, जो कब गठित हुआ? उन्नीस में और इन्होंने रिपोर्ट कब दी थी? उन्नीस में। इसी वजह से उन्नीस सौ के नाम से ही जाना जाता है। और इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी। किसके अध्यक्ष थे? प्रथम राष्ट्रीय आयोग जो था कोठारी आयोग उन्नीस सौ वाला, इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी। ठीक है ना। सत्ताईसवें नंबर पे हम देखेंगे kailas sankhla के बारे में। तो साथियों kailas sankhla से जो प्रश्न बनता है वो प्रश्न है आपके tiger man के नाम से किसको जाना जाता है? तो किसको जाना जाता है? kailas sankhla को ही tiger man के नाम से जाना जाता है। अब ये कंप्लीट होता है, ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिएगा साथियों, क्योंकि ऐप पर आपको राजस्थान अध्ययन कक्षा छः से लेकर के बारहवीं तक की जो राजस्थान अध्ययन की किताबें हैं बिल्कुल आ चुकी है, प्रश्न बनने लग गए हैं, तो आपको सारी चीजें वहीं पर मिल जाएगी 149 वाले टेस्ट सीरीज में। ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसका जो पार्ट टू आएगा उसको भी जरूर देखना, क्योंकि यहाँ से इन दोनों वीडियो से चार नंबर के क्वेश्चन आपके बनने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का।